Welcome to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है future perfect continuous tense. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि आज के हमारे क्या टॉपिक्स रहेंगे जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग आइडेंटिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि आप future perfect continuous tense को कैसे पहचान सकते हैं। उसके बाद हम लोग डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेशंस के बारे में देखेंगे कि आप future perfect continuous tense में अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस कैसे फॉर्म करते हैं। तो अगर मैं आइडेंटिफिकेशन की बात करूं तो हिंदी में अगर आपको कोई भी सेंटेंस से रहा होगा, से रही होगी, से रहे होंगे, से रहा होगा, से रही होंगी या से रहे होगे, इन पर एंड होता हुआ मिलता है तो आप कह सकते हैं कि ये future perfect continuous का पार्ट है। ठीक है, तो नेक्स्ट इसकी जो है हम अफर्मेटिव सेंटेंस की फॉर्मेशन देखते हैं कि अफर्मेटिव सेंटेंस आप कैसे बनाते हैं। तो फॉर्मेशन के लिए आपको सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद आपके पास दो हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, will plus shall, फिर हैव और बीन आता है, फिर वी फोर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो होती है जो कि हम लोग वी वन के साथ I N G attach करके बनाते हैं, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आता है एंड फाइनली आपके पास टाइम फ्रेम आता है। तो इस टाइम फ्रेम को हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे कि ये टाइम फ्रेम होता क्या है। तो टाइम फ्रेम जो है बेसिकली आपका दो टाइप के टाइम फ्रेम्स होते हैं। तो इसके लिए हम दो कीवर्ड यूज कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट, एक होता है फॉर और एक होता है सिंस। तो टाइम फ्रेम का मतलब है कि जो आप उस सेंटेंस में टाइम बता रहे हो वो कैसे दिखाया गया है, is it a period of time और पॉइंट ऑफ टाइम। तो पीरियड ऑफ टाइम का मतलब होता है कि आपने एक इंटरवल दे रखा है, ठीक है, जैसे इतने दिन से, इतने घंटों से या इतने वक्त से कोई चीज हो रही है, तो जब भी कितनी देर से या कितने समय से ऐसा कुछ होगा तो आप फॉर का यूज करोगे। और जब भी ऐसा होगा कि आपको किसी भी एक्शन का पॉइंट ऑफ टाइम पता है, जनरली उसका स्टार्टिंग पॉइंट कि कब से वो चीज शुरू हुई है, तब आप सिंस का यूज करते हैं। तो इसको हम कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझेंगे। तो जैसे हम यहाँ पे कह रहे हैं फर्स्ट सेंटेंस हमारा है हम सोमवार से स्कूल जा रहे होंगे, तो यहाँ पे आपने सोमवार से एक फिक्स पॉइंट बता रखा है कि कब से वो काम शुरू हुआ होगा। तो यहाँ पे देखिएगा we shall have been going to school since Monday. तो एक छोटी सी बात और यहाँ पे नोट करने वाली है कि जो हमारे दो हेल्पिंग वर्ब्स हैं will and shall, तो शेल का यूज आप फर्स्ट पर्सन के साथ करते हो लाइक आई और वी के साथ, और बाकी जो आपके सेकंड और थर्ड पर्सन हैं उनके साथ आप विल का यूज करते हो। तो क्योंकि वी मेरा फर्स्ट पर्सन प्लूरल होता है तो मैंने यहाँ पे शेल यूज कर रखा है। तो देखते हैं इस सेंटेंस को कि हम सोमवार से स्कूल जा रहे होंगे, we shall have been going to school since Monday.
तो सिंस आया क्योंकि मंडे एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम है, ठीक है। राजन सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, Rajan will have been playing cricket since morning. पापा तीन घंटों से अखबार पढ़ रहे होंगे, पापा will have been reading newspaper for three hours. तो यहाँ पे एक इंटरवल ऑफ टाइम है, ठीक है, कि कितने देर से वो पढ़ रहे थे न्यूज़पेपर, तो इसलिए हमने फॉर लगाया है। वह दो घंटे से गाने सुन रहा होगा, he will have been listening to music for two hours, ठीक है। या आप इसको listening songs, listening to songs भी कह सकते हो, ठीक है, listening to music for two hours. मैं दो हज़ार सात से किताब लिख रहा हूँगा, I shall have been writing book since two thousand seven. तो यहाँ पे क्योंकि पॉइंट ऑफ टाइम है तो मैंने इसके साथ सिंस लगा दिया है। नेक्स्ट, अगर इसके अंदर हमें नेगेटिव सेंटेंस बनाने हो, वो सेंटेंस जो नेगेशन शो करते हैं कि ऐसा काम नहीं हो रहा होगा, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए आपको जो आपकी हेल्पिंग वर्ब्स हैं विल और शेल, उसके बाद नॉट लगाना होता है, ठीक है, और बाकी की सेंटेंस फॉर्मेशन आपकी बिल्कुल सेम रहती है। तो कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से इसको समझने की कोशिश करते हैं। हम सोमवार से स्कूल नहीं जा रहे होंगे, we shall not have been going to school since Monday. Rajan सुबह से क्रिकेट नहीं खेल रहा होगा, Rajan will not have been playing cricket since morning. पापा तीन घंटों से अखबार नहीं पढ़ रहे होंगे, पापा will not have been reading newspaper for three hours. वह दो घंटे से गाने नहीं सुन रहा होगा, he will not have been listening to music for two hours. मैं दो हज़ार सात से किताब नहीं लिख रहा हूँगा, I shall not have been writing book since two thousand seven. तो आपने विल और शैल के बाद नॉट अटैच किया है, तो इस तरह से हम लोग हमारे जो नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं वो फॉर्म करते हैं। तो नेक्स्ट कैटेगरी जो हमारी सेंटेंसेस की रहती है वो है इंटेरोगेटिव। एंड इंटेरोगेटिव की फर्दर टू टाइप्स में हम उसको डिवाइड कर देते हैं। तो फर्स्ट कैटेगरी जो आती है that is our yes no questions. And how to form yes no questions. Yes no questions को बनाने के लिए आप जो आपकी हेल्पिंग वर्ब होती है उसको सब्जेक्ट से पहले प्लेस करते हैं और at the end of the sentence आप क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। तो इस तरह से आपके यस नो क्वेश्चंस बन जाते हैं। And what are yes no questions? Yes no questions आपके वो क्वेश्चन होते हैं जिनका आंसर ही यस या नो में आता है। तो कुछ एग्जाम्पल से समझेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ये। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, क्या हम सोमवार से स्कूल जा रहे होंगे? तो इस क्वेश्चन का आप आंसर यस या नो में दे सकते हो। That's why it is called yes no question. और इसे फॉर्म करने के लिए आपने जो हेल्पिंग वर्ब है उसको सब्जेक्ट से पहले प्लेस कर दिया है। तो कैसे बनेगा ये? Shall we have been going to school since Monday. क्या राजन सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा?
Will Rajan have been playing cricket since morning? क्या पापा तीन घंटों से अखबार पढ़ रहे होंगे? Will papa have been reading newspaper for three hours? क्या वह दो घंटों से गाने सुन रहा होगा? Will he have been listening to music for two hours? क्या मैं 2007 से किताब लिख रहा हूँ? Shall I have been writing book since 2007? तो इस तरह से हमने यस नो क्वेश्चंस फॉर्म कर लिए। एंड नेक्स्ट कैटेगरी जो हमारी रहती है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की, वो होती है डब्ल्यू एच क्वेश्चंस की। एंड डब्ल्यू एच क्वेश्चंस वो होते हैं जिनमें आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है, ठीक है, उनको आप यस या नो से आंसर नहीं कर सकते हो। And how to form yes no questions? Yes no questions के आपके के लिए आपके पास डब्ल्यू एच कीवर्ड्स होते हैं, जैसे व्हाट होता है, वेयर होता है, व्हेन होता है, वाई होता है, हाउ होता है, ठीक है। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं जिनकी हेल्प से आप डब्ल्यू एच क्वेश्चंस को फॉर्म करते हैं। कुछ एग्जाम्पल से समझेंगे इसे भी। हम सोमवार से कहाँ जा रहे होंगे? Where shall we have been going since Monday? Rajan सुबह से क्या कर रहा होगा? What will Rajan have been doing since morning? पापा तीन घंटों से क्या कर रहे होंगे? What will papa have been doing for three hours? वह दो घंटे से गाने क्यों सुन रहा होगा? Why will he have been listening to music for two hours? मैं कब से किताब लिख रहा होऊंगा? When shall I have been writing book? Okay, thank you guys, thanks for watching the video.